दोस्तों, St Andrews PG College Gorakhpur ने सत्र 2023-24 के लिए एडमिशन से संबंधित एक नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है, जिसमें एप्लीकेशन फॉर्म और Entrance Exam से संबंधित इंफॉर्मेशन दी गई है। तो इस वीडियो में बेसिकली हम इसी नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आइए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन है ये 20 जून 2023 को पब्लिश किया गया है और इसमें लिखा हुआ है सेंट एंड्रयूज़ महाविद्यालय गोरखपुर स्नातक कक्षाओं में प्रवेश हेतु प्रवेश परीक्षा दिनांक 30 जून एवं 1 जुलाई 2023 को आयोजित की जाएगी। यानी कि St Andrews PG College Gorakhpur में जितने भी अंडर ग्रेजुएट के कोर्स हैं उसमें जो प्रवेश परीक्षा होने वाला है वो 30 जून और 1 जुलाई को आयोजित की जाएगी। और आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया है ऑनलाइन फॉर्म न भर पाने वाले अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए ऑफलाइन फॉर्म की व्यवस्था दिनांक 21, 22 एवं 23 जून 2023 तक उपलब्ध है। तो जितने लोग भी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप नहीं कर पाए थे, जिसका लास्ट डेट था 20 जून 2023, उन सभी लोगों के लिए दोबारा से विद्यालय ने एक और मौका दिया हुआ है। दिनांक है 21, 22 और 23 जून। तो तीन दिनों का और समय मिला हुआ है, तो आप इन तीन दिनों में फॉर्म को भर सकते हैं। और दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा ये जो फॉर्म आपको मिलने वाला है ये ऑनलाइन नहीं है, आपको कॉलेज पर जाना होगा और वहाँ से फॉर्म को लेकर के ऑफलाइन भरना होगा। और आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया है प्रवेश हेतु इच्छुक अभ्यर्थी प्रवेश परीक्षा प्रकोष्ठ से संपर्क कर समस्त विलंब शुल्क रुपये पच्चीस सौ रुपये जमा कर ऑफलाइन फॉर्म प्राप्त कर लें तथा पूर्ण रूप से पूरित ऑफलाइन फॉर्म समस्त संलग्नों सहित प्रवेश परीक्षा प्रकोष्ठ में तत्काल ही जमा कर दें। यानी कि जितने भी लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप नहीं कर पाए थे और वो चाहते हैं कि इस कॉलेज का फॉर्म फिलअप करें, तो उन सभी लोगों को St Andrews PG college के कैंपस में जाना होगा। वहाँ से ऑफलाइन मोड में आपको एप्लीकेशन फॉर्म को लेना है और तुरंत फिलअप करके वहीं पर आपको सबमिट कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि समस्त विलंब शुल्क पच्चीस सौ रुपये आपको जमा करना होगा। यानी कि अभी 20 तारीख तक जो फॉर्म भरे जा रहे थे उस समय जो उसकी फ़ीस थी बारह सौ पचास रुपये, अब उस फ़ीस को बढ़ा करके इन लोगों ने पच्चीस सौ रुपये कर दिया है। अगर आप कॉलेज पर जा कर के वहाँ खुद फॉर्म भरते हैं ऑफलाइन मोड में तो आपको एक फॉर्म के लिए पच्चीस सौ रुपये पे करना होगा। और इसी पेज में नीचे आप देख सकते हैं प्रवेश परीक्षा से संबंधित भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन दिया गया है। लिखा हुआ है प्रवेश परीक्षा कार्यक्रम का विस्तृत विवरण महाविद्यालय की वेबसाइट एवं सूचना पट पर उपलब्ध है। प्रवेश पत्र दिनांक 25 जून 2023 से कॉलेज की वेबसाइट से डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल लें। प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए प्रवेश पत्र लाना अनिवार्य है। यानी कि प्रवेश परीक्षा के लिए जो प्रवेश पत्र है यानी कि एडमिट कार्ड, वो 25 जून 2023 को रिलीज हो जाएगा। तो आप कॉलेज के वेबसाइट पर जा कर के वहाँ से उसकी प्रिंट आउट ले सकते हैं।
और एडमिट कार्ड आपको Entrance Exam में लाना ज़रूरी है। और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स की बात कही जा रही है, लिखा हुआ है परास्नातक एवं विधि, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट के कोर्स और लॉ यानी कि एलएलबी का जो कोर्स है उसमें शैक्षणिक सत्र 2023-24 में छात्र हित के दृष्टिगत प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो तिथि है यानी कि लास्ट डेट, उसे 2 जुलाई 2023 तक विस्तारित की जाती है। यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के लिए आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 2 जुलाई 2023 तक भर सकते हैं। तो दोस्तों, इस नोटिफिकेशन में बेसिकली ये बताया गया है कि अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए जो Entrance Exam है वो 30 जून और 1 जुलाई को आयोजित की जाएगी और अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन form ki last date थी 20 जुलाई, अब उसे 3 दिन और बढ़ा दिया गया है। लेकिन जो एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे वो ऑफलाइन मोड में भरे जाएंगे और फॉर्म की जो फीस है उसको बढ़ा करके पच्चीस सौ रुपये कर दी गई है। लेकिन वहीं पर पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनलाइन अभी तक भरे जा रहे हैं और उसकी जो लास्ट डेट है वो है 2 जुलाई 2023। और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के लिए जो फॉर्म की फ़ीस है अभी वो बारह सौ पचास रुपये ही रखी गई है। तो दोस्तों, I hope आपको ये नोटिफिकेशन अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।